प्यारे बच्चों, हिंदी व्याकरण में आज हम अध्याय बारह कारक के बारे में पढ़ेंगे। कारक का जो शाब्दिक अर्थ है बच्चों, वो होता है कार्य करने वाला। कारक अर्थात करने वाला, यानी किसी कार्य को करने वाला, उसे कारक कहा जाता है। तो ये तो हुआ इसका शाब्दिक अर्थ। अब कारक काम क्या करते हैं कि कारक क्रिया को पूर्ण करने में योगदान देते हैं, क्योंकि कारक के बिना क्रिया का अर्थ स्पष्ट नहीं हो पाता, इसलिए कहा गया है कि कारक क्रिया को पूर्ण करने में योगदान देते हैं। कि क्योंकि कारक के कारक के द्वारा ही बच्चों, यानी कारक के प्रयोग से ही क्रिया का अर्थ स्पष्ट हो पाता है। और कारक द्वारा संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से जोड़ा जाता है। तो कारक का बच्चों प्रयोग संज्ञा सर्वनाम शब्दों का संबंध क्रिया से जुड़ता है या इनका संबंध वाक्य में किसी अन्य शब्दों से जोड़ा जाता है। तो इस तरह से कारक का जो अर्थ है करने वाला, कारक क्रिया को पूरा करते हैं यानी अर्थ स्पष्ट करते हैं, और कारक वाक्य के अंदर संज्ञा सर्वनाम शब्दों का संबंध प्रकट करते हैं क्रिया के साथ या फिर अन्य शब्दों के साथ। अतः सरल शब्दों में कारक को इस प्रकार परिभाषित किया जा सकता है। यानी कारक का जो अर्थ है, कारक की जो परिभाषा है, वो आपको याद करनी है कि जिस रूप से, शब्द के जिस रूप से, क्योंकि कारक क्या है, शब्द। आप कहना शुरू में कि शब्द के जिस रूप से संज्ञा या सर्वनाम का संबंध क्रिया तथा वाक्य के अन्य शब्दों से जाना जाए, उसे कारक कहते हैं। तो कारक क्या है, एक तरह के शब्द हैं जिनका प्रयोग संज्ञा सर्वनाम का संबंध क्रिया से जाना जाता है या वाक्य में अन्य शब्दों से जाना जाता है, उसे ही कारक कहा गया है। कारक का संबंध प्रकट करने वाले चिन्हों को परसर्ग, विभक्ति चिन्ह अथवा कारक चिन्ह कहते हैं। क्योंकि संबंध प्रकट करने के लिए बच्चों कोई ना कोई चिन्ह दिया मिलेगा, जैसे माँ ने कपड़े धोए, इसमें ने, माँ ने, माँ तो जो शब्द है, लेकिन ने इसमें परसर्ग, विभक्ति चिन्ह या कारक चिन्ह कुछ भी कह सकते हैं, तीनों एक ही नाम है। तो माँ का संबंध क्रिया के साथ जोड़ता है ने चिन्ह। अगर ऐसे कहते कि माँ कपड़े धोए, तो यहाँ क्रिया पूर्ण नहीं हो पाएगी। तो ने चिन्ह ने ही इस क्रिया के अर्थ को स्पष्ट किया है।
जूते अलमारी में रख दो तो में में जो चिन्ह है, कारक चिन्ह है, इसने जूते का अलमारी के साथ संबंध प्रकट किया, रखना क्रिया के साथ संबंध प्रकट किया। अगर कहा जाता जूते अलमारी रख दो तो अर्थ हमें स्पष्ट नहीं हो पाता कि क्या करना है कि जूते अलमारी रख दो। रखना जो क्रिया है उसका अर्थ ही नहीं स्पष्ट हो पाएगा बिना कारक चिन्ह के। बंदर पेड़ से उतर गया, कि बंदर का पेड़ से संबंध प्रकट होता है, क्रिया के साथ क्रिया का अर्थ स्पष्ट होता है कि उतर गया। कहा जाता कि बंदर पेड़ उतर गया तो इससे अर्थ अधूरा रहता है क्रिया का। तो बच्चों, कारक के बिना क्रिया अपना पूरा अर्थ नहीं दे पाती। और दूसरा कारक का प्रयोग चिन्ह के रूप में किया गया है। ये कारक के चिन्ह होते हैं कि इन वाक्यों में ने, में, से के लिए आदि कारक चिन्ह हैं, जिन्हें विभक्ति चिन्ह या परसर्ग भी कहा जाता है। इनके द्वारा ही वाक्य के अन्य शब्दों का संबंध जुड़ रहा है। इनके बिना वाक्य पूर्ण होने अर्था अथवा अर्थवान होने की कल्पना नहीं की जा सकती, क्योंकि बिना इन चिन्हों के ऐसा लगेगा कि वाक्य में कोई न कोई कमी है। तो इन विभक्ति चिन्हों के आधार पर ही हम कारक की पहचान कर पाएंगे कि उस वाक्य में किस प्रकार के कारक का प्रयोग है। आज आपको केवल इसका परिभाषा याद करनी है एक तो, और विभक्ति चिन्ह के बारे में कि विभक्ति चिन्ह परसर्ग किसे कहा गया है, कि कारकीय संबंध प्रकट करने वाले चिन्ह यानी कारक का संबंध प्रकट करने वाले चिन्ह को विभक्ति चिन्ह कहते हैं या परसर्ग कहते हैं या कारक चिन्ह कहते हैं। तो आपको आज दो बातें याद करनी हैं और इनके उदाहरण भी याद करने हैं। तो नेक्स्ट टाइम हम करेंगे कारक के भेद। अच्छा बच्चों, धन्यवाद।